Hello welcome back to star movie. तो दोस्तों आपका स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। जिस मूवी को आज एक्सप्लेन करेंगे उसका नाम है American Psycho. सो बिना बकबक किए हुए चलते हैं कहानी की ओर। कहानी की शुरुआत 1998 में होती है और वहीं हम कहानी के मेन character Patrick को देखते हैं। और Patrick न्यूयॉर्क में एक इन्वेस्टमेंट बैंकर होता है और Patrick show off type person होता है, जैसे कि महंगे रेस्टोरेंट में जाना, महंगे कपड़े पहनना, शो ऑफ करना। और वो ये सब इसलिए कर रहा होता है ताकि उसकी फियोन्सी, उसके अमीर दोस्त उससे इम्प्रेस हो जाए। और Patrick अपने दोस्तों को पसंद तक नहीं करता है और Patrick उन्हें बता रहा होता है कि वो कितनी एक्सपेंसिव चीजें इस्तेमाल करता है, जैसे कि महंगे डिजाइनर के कपड़े, महंगा फर्नीचर, म्यूजिक कलेक्शन, जैसे कि बहुत कुछ। और उसके दोस्त भी उसी की तरह होते हैं। तभी उन्हीं में से एक खुद को बड़ा बताने के लिए अपना विजिटिंग कार्ड शो करता है और वो विजिटिंग कार्ड Patrick के कार्ड से महंगा और अच्छा होता है। उस कार्ड को सब पसंद करते हैं। इस बात से Patrick को बहुत गुस्सा आता है, कैसे मेरे दोस्त पॉल का विजिटिंग कार्ड मुझसे अच्छा हो गया। और इसी गुस्से में वो एक होमलेस और उसके कुत्ते को जान से मार देता है। और ऐसे ही वक्त गुजर जाता है। हम Patrick को एक न्यू ईयर पार्टी में देखते हैं जो कि पॉल को डिनर के लिए इनवाइट कर रहा होता है और पॉल उसका वही दोस्त है जिसका विजिटिंग कार्ड Patrick से ज्यादा अच्छा था। अब वो दोनों डिनर के लिए घर पहुंच जाते हैं और बैकग्राउंड में एक म्यूजिक चल रहा होता है और Patrick उसे उस सिंगर की खूबियां बता रहा होता है और अचानक से पॉल पे कुल्हाड़ी से हमला कर देता है। इसके बाद वो उसकी डेड बॉडी को ठिकाने लगा देता है और पॉल के घर जाकर उसके घर में कुछ चेंजेस करता है, जैसे कि लंदन की फ्लाइट की एयर टिकट रखता है, अगर कभी इन्वेस्टिगेशन होगी ताकि सबको ये लगे पॉल यहाँ है ही नहीं, वो तो लंदन चला गया है। आगे हमें डिटेक्टिव को बताया जाता है जो कि Patrick से उसके दोस्त के मिसिंग होने के बारे में पूछ रहा होता है। सीन शिफ्ट होता है, हम आगे देखते हैं Patrick दो प्रोस्टिट्यूट को अपने घर ले आता है। पिछली बार की तरह अभी भी बैकग्राउंड म्यूजिक चल रहा होता है। तीनों साथ में टाइम एक्सप्लेन करते हैं। फिर हम देखते हैं Patrick ने एक टूल बॉक्स को निकाला है और उसके अंदर के इंस्ट्रूमेंट से उन दोनों लड़कियों को बहुत टॉर्चर करता है। दोनों लड़की बहुत जख्मी हो जाती है। दोनों लड़कियां पैसे लेके वहां से निकल जाती है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं Patrick अपनी सेक्रेटरी को डिनर के लिए इनवाइट करता है, लेकिन वो डिनर के लिए मना कर देती है। वो कहती है मैं आऊंगी लेकिन सिर्फ ड्रिंक्स के लिए, और वो उसके घर आ जाती है और वो अपने ही धुन में सोफे पे बैठी होती है। और हम देखते हैं Patrick पीछे से एक नेल गन लेकर आता है और उसे वो मारने ही वाला होता है। तभी उसकी प्रियंसी का कॉल आता है। वो नेल गन को नीचे रख देता है और उसे कहता है अब तुम यहाँ से जा सकती हो। अगले दिन हम ये देखते हैं प्राइवेट डिटेक्टिव की मुलाकात Patrick से होती है। वो उसे कहता है Patrick मुझे तुम पे कोई शक नहीं है, लेकिन मेरे ये समझ नहीं आ रहा है पॉल ने अपना घर खुला क्यों छोड़ा है और वो कहाँ चला गया है। Patrick उसकी बातों को चुपचाप सुन रहा होता है। पॉल का घर खाली देख Patrick फिर से दो प्रोस्टिट्यूट को बुलाता है और यहाँ पर वो उनमें से एक लड़की का मर्डर कर देता है। दूसरी लड़की जान बचाकर भाग रही होती है। वो रास्ता ढूंढ ही रही होती है। रास्ते में उसे मरी हुई लड़की की दो लाशें दिखती है। Patrick उसका पीछा कर रहा होता है और उसके ऊपर वो चैनसॉ फेंक देता है और उस लड़की की भी मौत हो जाती है। कुछ वक्त गुजर जाता है। एक रात Patrick एटीएम कार्ड यूज करने के लिए जा रहा होता है और वहाँ पर वो एक बिल्ली को देखता है। जब वो एटीएम यूज कर रहा होता है तो ऊपर लिखा हुआ होता है फीड मी स्ट्रे कैट, यानी कि ये आवारा बिल्ली मुझे खिला दो। Patrick उस बिल्ली को मारने ही वाला होता है। उसी वक्त एक औरत आकर उसे रोकने की कोशिश करती है और Patrick उस औरत को शूट कर देता है और इसलिए पुलिस उसका पीछा करने लगती है और Patrick पीछा करने वाले उन चार पुलिस ऑफिसर्स को मार देता है और Patrick ने अब तक जो कुछ भी किया है उसका उसे बहुत पछतावा होता है, इसीलिए वो अपने लॉयर को कॉल करता है और सारे मर्डर्स को कन्फेस करता है, यानी कि वो खुद को गिरफ्तार करवाना चाह रहा था और कबूल कर लेता है कि उसने ये सारे मर्डर्स किए हैं। और ये सारी बातें Patrick के लॉयर के फोन मशीन में रिकॉर्ड हो जाती है, क्योंकि उस वक्त लॉयर वहाँ पे अवेलेबल नहीं होता है। अब Patrick की मुलाकात फिर से प्राइवेट डिटेक्टिव से होती है। वो Patrick को बताता है, मेरी जानकारी से मैंने पॉल का पता लगाया, कुछ वक्त पहले पॉल को लंदन में देखा गया था, इसका मतलब ये होता है कि उसका मर्डर नहीं हुआ है और वो अभी भी जिंदा है, बस इतना है कि वो बिना बताए यहाँ से चला गया। ये सुनकर Patrick बहुत टेंशन में आ जाता है और वो ये सोचता है ये सब कैसे हुआ, मैंने तो उसे अपने हाथों से ही मारा था। अगले दिन हम ये देखते हैं Patrick फिर से पॉल के घर गया हुआ है, क्योंकि उसे डर होता है जो क्राइम मैंने किए हैं उसका कोई एविडेंस वहाँ पे बचा तो नहीं है। लेकिन वो घर खाली होता है क्योंकि वो घर ब्रोकर ने बेचने के लिए अपने अंडर में लिया होता है। प्रॉपर्टी डीलर से पता चलता है कि ये घर पॉल का तो है ही नहीं। ये सुनकर Patrick बहुत परेशान हो जाता है। दूसरी तरफ Patrick की सेक्रेटरी देखती है Patrick ने अपने ऑफिस के बुक में सारे मर्डर्स की पेंटिंग बनाई होती है। उस पेंटिंग को देख के उसकी सेक्रेटरी डर जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग हम रेस्टोरेंट में देखते हैं Patrick अपने लॉयर से मिलता है और वो फिर से लॉयर को बताता है उस रिकॉर्डिंग के बारे में कि मैंने कितने मर्डर्स किए, वो सब कन्फेस करता है। उसका लॉयर उस पर हंसता है और कहता है Patrick तुम मेरे साथ में मजाक मत करो, तुम मुझे पागल बनाने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि कल लंदन में मैंने पॉल के साथ में डिनर किया है। Patrick बहुत कंफ्यूज और थक चुका होता है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता है और हम देखते हैं वो अपने घर आ जाता है। बेसिकली Patrick ये होने वाले मर्डर्स की हेलुसिनेशन कर रहा होता है, यानी किसी ऐसी चीज को रियल समझना जो कि रियल है ही नहीं। ये सब इसका ख्याल था, इसकी सोच थी, क्योंकि ये मर्डर करने वालों से नफरत करता था, क्योंकि उन्हें ये बस नुकसान पहुंचाना चाहता था, क्योंकि उसने अपने दिमाग में ही एक दुनिया बना ली थी। प्रैक्टिकली ये सिर्फ Patrick का मेंटली डिसऑर्डर था और इस मूवी का यहीं पे डी एंड होता है। सो गाइस I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। टाटा।